Circle के अंदर एक heptagon यानी सप्तभुज ड्रॉ कैसे करें? इस वीडियो में आप किसी भी रेडियस वाले circle के अंदर heptagon को अंकित करने का सिंपल मेथड सीखेंगे। मान लीजिए अननोन रेडियस का एक circle है और हमें इस circle के अंदर एक पेंटागन अंकित करने की आवश्यकता है। ऐसा करने के लिए इस circle के सेंटर से गुजरने वाली एक वर्टिकल लाइन खींचें, जो इस circle के परिधि को टच होती है। इन पॉइंट्स को ए और बी के रूप में लेबल करें। पॉइंट ओ और बी के बीच की यह दूरी इस circle का रेडियस है। इसके बाद कंपास की लंबाई को इस circle के रेडियस में एडजस्ट करें और पॉइंट बी को सेंटर मानकर इस circle की परिधि को स्पर्श करते हुए एक आर्क खींचिए जैसा कि दिखाया गया है। इन पॉइंट्स को Q और R के रूप में लेबल करें। रूलर लीजिए और इन पॉइंटों को मिलाने वाली एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींचिए। यह इंटरसेक्शन पॉइंट पॉइंट N होगा। पॉइंट Q और M के बीच की लंबाई heptagon की साइड की लंबाई है जो इस circle के अंदर फिट होगा। कंपास लें, इसे लंबाई QM में एडजस्ट करें और सेंटर के रूप में पॉइंट A का उपयोग करके इस circle की परिधि पर आर्क काट लें। ये heptagon के रिक्वायर्ड कॉर्नर पॉइंट्स हैं। रूलर की सहायता से इन पॉइंट्स को मिलाइए। यह हमारा अंतिम heptagon है। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो ने आपको यह समझने में मदद की है कि circle के अंदर एक heptagon कैसे अंकित करें। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो लाइक बटन पर क्लिक करें और यदि आप ADTW Learn Hindi के लिए नए हैं तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियोस आपको मिलते रहे।